लोग सभाचुनावों की तैयारी बीजेपी का सबसे बड़ा किला बचाना है गुजरात में चल रहा है काला खेल किसी भी की मत पर चीतनी है 26 सीटें ओपरेशन ब्लाक कमर दावस्कार एक ऐसा वक्ट जब पूरा देश पुलवामा की शहादत पर आंसु बहारा था जब देश घमजदा था तब भारती जनता पार्टी गुजरात में एक काला खेल रच रही थी जिहां रविवार को लोग सभाचुनावों की घोशना हो चुकी है मगर इसकी तैयारी भारती जनता पार्टी ने अपने ही अंदाज में पहले से करनी शुरू कर दी है आज हम आपरेशन ब्लाक कमल की तहों तक जड़ तक पहुँशने वाले हैं मगर आई उससे पहले देखते हैं कारकरम में क्या है खास साम दाम दंड भेच से जारी है गुजरात में ऑपरेशन ब्लाक कमल चुनाव आयोग बताए भारती जनता पार्टी के साथ खून माफ और संबित पात्रा के बाद किसने कहा मोदी जी देश के पापा इससे पहले कि हम रुख करें ऑपरेशन ब्लाक कमल का कुछ सवाल जो आज हम चुनाव आयोग से पूछना चाहते हैं 40 दिनों के आम चुनाव उत्तर पदेश, बिहार और पश्चिम मंगाल में 7 चरणों की चुनाव मद्ध प्रदेश में चुनाव विधान सभा में एक दिन में हो गए थे मगर यहां चार चरणों में होंगे और यही नहीं दोस्तों चुनाव आयोग ने अपनी तरफ से कुछ दिशा निर्देश जारी किये थे क्या वो दिशा निर्देश भारती जांता पार्टी पर लागू नहीं होते इसके बारे में हम आपको बहुत विस्तार से आगे बताएंगे मगर सबसे पहले हम आपके सामने रखने जा रहे हैं ओपरेशन ब्लाक कमल जी हां ओपरेशन ब्लाक कमल का परदाफाश आप आज नियूस चक्र में देखने जा रहे हैं हम आपको बताने जा रहे हैं कि किस तरह से कॉंग्रिस पार्टी से दो एमेलेज ने बीते शुकरवार को इस्तीफा दिया एक और तीसरा कॉंग्रिस का एमेले उससे भी भारती जानता पार्टी ने संपर किया और एहंदाबाद की अखबार मिरर को उस आदमी ने बताया कि उसे 150 करोड रुपे की पेशकश की गई थी हमारा सवाल ये कि ये जो दो अन्ने एमेलेज शामिल हुए हैं बीजेपी में कहीं उन पर भी कृपा तो नहीं बरसी है जी हाँ क्या ये सवाल पूछा जाना जरूरी नहीं है दोस्तों सबसे पहले हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं Operation Black Amal के Mastermind इस Black Amal के Mastermind तीन है सबसे पहले खोर कीजिये इस शक्स पर ये हैं केंद्र में मंत्री और बीजेपी नेता मनसुक मंडाविया इस Operation में दूसरी कड़ी जुरती है गुजरात के गर्ह राज मंत्री प्रदीप सिंग जाडेजा के साथ और इसमें तीसरा शक्स ये है ये शक्स जो कॉंग्रिस से बीजेपी में शामिल हुआ है और इसका नाम है कुमर जी पवालिया और इन तीनों की डोर अपने हाथों में थामे हुए सियासत के धुरंदर और वो शक्स जिसे भारती जनता पार्टी अपना चानक के बताती है आमित शाह तो ये तो थे मास्टर माइंड्स मगर आपको ये जानना बेहत जरूरी कि आखिर ऑपरेशन ब्लाक कमल लाउंच क्यों किया गया आपको याद होगा कि इस तरह से भारती जनता पार्टी ने एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार चार बार करनाटक में ओपरेशन कमल चलाने की कोशिश की कॉंग्रिस के और JDS के MLS को तोडने की कोशिश की मगर उसे सफलता नहीं मिली मद्ध प्रदेश में आपको याद होगा कैलाश विजवर्गी का उबयान जिसमें उन्होंने कहा था कि हम शाहें तो 15 दिन में कमल लाउत की सरकार गिरा सकते हैं कुछ इसी तरह का इंतजाम गुजरात में भी किया गया ताकि गुजरात के अंदर भारती जहनता पार्टी की ना सिर्विधान सभा में ताकत को बढ़ाया जाए बलकि कॉंग्रिस की जड़ों पर वार किया जाए ताकि उसे 26 की 26 सीटें बिले दोस्तों भारती जहनता पार्टी को लग रहा था कि पुलवामा की शहादत को सियासत में भुनाने के बावजूद उसे गुजरात में वैसा फाइदा नहीं मिल रहा था जिसके जरीए वो यहां पे क्लीन स्वीप कर सके और यही वज़ा है कि आपरेशन ब्लाक कमल वहां पर लॉंच किया गया सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा इस पूरे काले खेल के पीछे की कहानी सबसे पहले होती है ये मुलाकात इस मुलाकात में मौजूद होते हैं ये दो शक्स भारती जहता पार्टी के अध्यक्ष आमिच शाह और साथी केंद्र में मंत्री और इस के मास्टर माइंड मंसुक मंडाविया इस मुलाकात में आमिच शाह का संदेश स्पष्ट है और वो संदेश क्या है वो संदेश ये है कि कॉंग्रिस का अकाउंट तक नहीं खुलना चाहिए गुजरात में यहाँ पर स्कोर होना चाहिए 26-0 यानि 26 भारती जाता पार्टी के बक्ष में और शून कॉंग्रिस तो जहां केंद्र में मंत्री मनसुक मंडाविया इस ओपरेशन को लीड कर रहे थे वो अपने इस ओपरेशन में शामिल करते हैं इस दूसरे शक्स को गुजरात के ग्रहराज मंत्री प्रदीप सिंग जाडेजा और प्रदीप सिंग जाडेजा क्यों? क्योंकि वो ग्रहराज मंत्री हैं और जैसे कि आप जानते हैं कि ग्रह मंत्रवाले के अंतरगत पुलीस और इंटेलिजन्स एजिन्सीज आती हैं और इस आपरेशन में उन्हें शामिल करना था एक तीसरे शक्स को इस शक्स का नाम है कुमरजी बवालिया ये वो शक्स है जो कि भारती जनता पार्टी में शामिल हुआ था कॉंग्रिस की तरफ से यानि कि कुमरजी बवालिया को कॉंग्रिस की नस नस की जानकारी थी उसे वाकिफ था इस बात से वो कि कॉंग्रिस के अंदर क्या हो रहा था यानि कि ये तिकडी तयार हो गई मंसुख भाई, प्रदीप सिंग और कुमर जी ये तीनों इस ओपरेशन के मास्टर माइंड ये ओपरेशन इतनी बारीकी से रचा गया था आपको अंदाजा इस बात से लग सकता है कि मिरर को भारती जनता पार्टी के एक नेता ने क्या कहा था इस नेता ने कहा था कि हमने बारह विदायकों को शॉटलिस्ट किया था ये लोग सुरेंद्र नगर, अमरेली, शामनगर, पाटन और बनासकाठा से थे हमने सर्वे किया था और पाया था कि पुलवामा के बावजूद आठ सीट्स ऐसी थी जा हम हार सकते थे इसलिए शुरू हुआ ओपरेशन ब्लाक कमल और अब दोस्तों अगोर कीजे इन चार शब्दों पर साम, ताम, तंड और भेद इन चारो शब्दों का इस्तमाल किया जा रहा था इस ऑपरेशन में मैंने आपको क्या बताया? इस ऑपरेशन में शामिल थे गुजरात के ग्रह राज्यमंत्री परदीप सिंग जाडे जब उनके जरिये पुलीस और इंटेलिजन्स एजनसीज कॉंग्रिस के तमाम MLS की कुंडली तयार कर रही थी सही सुना आप इस कुंडली में क्या-क्या होने वाला है वो आपको बताएंगे बाद में मगर जामनगर से एक भारती जनता पार्टी के नेता ने गुमनामी पर क्या बताया पहले आप ये सुनिए उनका कैना कि हमारे पास पैसों की कोई कामी नहीं थी इसलिए हम कॉंग्रिस के MLS को मुह मांगी कीमत दे सकते थे मगर सियासत में खेल सिर्फ पैसे का नहीं होता है जी हाँ यहीं पर उनकी कुंडली जो है वो काम आती है और इस कुंडली में क्या-क्या जानकारी थी कि आखिर ये नेता किस से मिलते है शादी शुदा होते हुए कहीं इनके अफैर्स तो नहीं है इनकी आर्थिक हैसित क्या है आखिर किन व्यापारियों के साथ इनके रिश्टे है तो एक तरफ डौजियर्स तयार हो चुके थे कुंडलीयां तयार हो चुकी थी और दूसरी तरफ कॉंग्रिस का लचर ने त्रतुर हम आपको बता दें कि कॉंग्रिस के नाक के नीचे ऑपरेशन हो रहा था मगर कॉंग्रिस को इसकी पिल्कुल भी जानकारी नहीं थे हम आपको एक बहुती हैरत में डाल देने वाली बात बताना चाहते हैं कि कॉंग्रिस की तरफ से चार बार MLA चुने गए इनका नाम है जवाहर चावडा ये वो शक्स है जिसे जिम्मेदारी दी गई थी कॉंग्रिस की CWC की पैठक की 12 मार्श को एहमदाबाद में राहूल गांधी के एक रैली होनी है इसकी जिम्मेदारी भी जवाहर चावडा को दी गई थी मगर ये शक्स अचानक भारती जनता पार्टी में शामिल हो गया और ना सिर्फ शामिल हो गया शामिल होने के 24 घंटे बाद इन्हें मिनिस्टर ऑफ स्टेट की शपत भी दिलवा दी गई जवाहर चावडा, कॉंग्रिस का ट्रस्टिड एमिले, वो अब पीजेपी में मंत्री है क्या कहेंगे आप? क्या ये गुजरात का मॉडल है? क्या ये देशभक्ती है? क्या ये वो पार्टी है जो हमें घ्यान देती है कि साहब पुलवामा पर सियासत ना करो? क्योंकि जब पुलवामा परदेश आंसू बहा रहा था, तब आप गुजरात के अंदर ऑपरेशन ब्लाक कमल रच रहे थी यहीं नहीं दोस्तों, एक और MLA पुर्शोत्तम साबरिया जो कि एक बड़े सीचाई घोटाले में आरूपी हैं, जेल में हैं, उन्हें भी धमकाया गया था कि अगर तुम भारती जनता पार्टी में शामिल नहीं होगे, तो तुम्हारे लिए मुश्किलें बढ़ा दी जा इसका ये कहना था कि उसे तो एक सो पचास करोड से ज्यादा की ओफर की गई थी, इस नेता ने बाद में राहुल गांधी और एहमद पटेल से मुलाकात की और इस मुलाकात के बाद उसने ये मन बनाया कि वो बीजेपी में शामिल नहीं होगा, मगर मेरा सवाल यहां पर य तो ये पैसे किसानों को, पेरोजगारों को, दलितों को, घरीबों को क्यों नहीं जा सकते हैं? क्या आपने इस बात पर गौर किया है? पार्टी तोड़ने के लिए बीजेपी के पास धेरों पैसा है, पुलवामा पर ये लोग सियासत करते हैं, मगर जब असलीम तो उससे ये लोग मूँ मोल देता हैं, दोस्तों यही बात नहीं, कॉंग्रिस की एक और दिक्कत है, कॉंग्रिस की दिक्कत यह है कि उसके कम से कम 19 ऐसे नेता हैं, जिनमें कॉंग्रिस विधायक, नेता, पारशद, पूर्वसांसद, पार्टी अध्यक्ष, ये तमाम पार्टी के लिए बहुत आसान है, अब आप गोर कीजिए कि वरिष्ट बीजेपी नेता और पूर्व मंतरी दिलीब संग्हानी का क्या कहना है, दिलीब संग्हानी कहते हैं, मुझे खुशी है कि भेडों की तरह कॉंग्रिस विधायक हमारे पास आ रहे हैं, हमने कॉंग्र पास जो है, वो ये मान कर चल रही है, कि उसे कोई नुकसान नहीं हुआ, आपको गोर करना होगा उनके दो नेताओं के बयान पर, सबसे पहले राजीव साटव, राजीव साटव क्या कहते हैं, राजीव साटव ये कहते हैं, कि गुजरात के विधान सभाचुनाव और गुनी हो गई थी, हम जानते हैं कि वो हमारे होसलों को कुछलना चाहती है, मगर इससे हमारे कैडर में और भी और जा आ गई है, क्या कहते हैं, आमिद शावडा ये भी आप देखिए, ये कॉंगरिस के नेता है, ये कहते हैं कि ये बीजेपी के अंदाज है, हमारे बारहा नेता लेकर उन्होंने कॉंगरिस युक्त बीजेपी बना ली है, जिन लोग को उन्होंने टिकेट दी है, उनमें से सिर्फ तीन जीते थे गुजरात के विधान सभा चुनावों में, जी हां, कुछ इस तरह से अंजाम दिया जा रहा है ऑपरेशन बलाक कमल को गुजरात मे वो भी जब पूरा देश पुलवामा की शहादत से घंजदा है, तो बताईए, देश भक्त कौन? और अब बारी है, निउस चक्र में हमारी इस दूसरी पेशकाश, दोस्तों, इस वक्त स्क्रीन पर आप चुनावायोग का एक लेटर देख रहे हैं, चुनावायोग इसमें सभी पार्टी से अपील कर रही है, कि आप पुलवामा की शहादत को सियासत के लिए ना भुनाए पहला सवाल, कि आखिर कौन सी पुलिटिकल पार्टी पुलवामा की शहादत को भुना रही है, क्योंकि जिस दिन हमारे जवान शहीद हुए थे, उसके अगले दिन अमिच शाव वोट मांगने लगे थे प्रधान मंत्री की चुरू में राली, इस राली में उनके पीछे मंच पर हमारे तमाम शहीदों की फोटो लगी हुई थे और ये तस्वीर देखिए, इंडिया टुडे के हवाले से ये तस्वीर आई है, दक्षणी दिल्ली में लाडो सराई की ये तस्वीर है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस बड़े से पोस्चर में अभिनंदन के चेहरे का इस्तमाल किया गया है तो मेरा सवाल ये है चुनाव आयूग से, कि क्या आपने आँखे मून रखी हैं, क्या आपको ये हकीकत नहीं दिखाई दे रही है, हम आपसे ये भी आपर सवाल पूछना चाहते हैं, कि जब राजसभा चुनाव से पहले जिसमें एहमत पटील चुन के आये थे, उस कोई कड़े तेवर नहीं अपनाए थे, और ऑपरेशन ब्लाक का मिल में भी वही चल रहा है, आखिर चुनाव आयोग अपनी आखें कब खोलेगा, और अब वारी निउस चक्र में हमारी तीसरी प्रस्तुती की संबित पात्रा के बाद किसने मोदी जी को बताया देश का पा दोस्तों सबसे पहले मैं आपको फिर से सुनाना चाहूंगा कि आकर संबित पात्रा और कनेया कुमार में जब न्यूज 18 की इस कारकर में बहस जल रही थी, तो किस तरह संबित पात्रा ने मोदी जी को देश का पिता जी बता दिया था, यह यह कहा जाए, बाप बता दिया दोस्तों यह AIADM के किनेता और वहाँ परमंत्री और इनका नाम है केटी राजेंद्र बालाजे, इनका यह कहना था कि मोदी हमारे डाडी है, मोदी देश के डाडी है, यानि कि संबित पात्रा का रोग इन्हें भी लग गया है, सवाल यह दोस्तों, कि मोदी जी हम सब के लि जियां, कोई भी उम्र में बड़ा हो, बुजर्ग हो, वो हमारे लिए पिता समान है, मगर कोई अगर हमें यह समझाए कि कोई शक्स आपका बाप है, तो क्या आपको पसंद आएगा, और शायद यही वज़ा है, तो भारती जानता पार्टी और उनके तमाम चाटुकार ने हो रहा है, जिसमें प्रधान मंत्री उस शक्स की तारीफ कर रहे हैं, जिनोंने हाल ही में कैमरास के सामने, पुलीस के सामने, अपने ही वधाय की जम कर जूतों से धुनाए की थी, देखिए, हमारी सांसद में, एक युवा, जो जहारो, सक्रिय, और नम्रता और विवेट से भरे हुए, इसी धर्ती की संतान, हमारे सांसद स्रिमान शरत्त्रिपाटी जी, नम्रता और विवेट से भरे हुए, इसी धर्ता और विवेट से भरे हुए, तो नम्रता और विवेट से भरे हुए, इसी धर्त्रिपाटी जी, तो निव उस शक्र में बस इतना ही अविसार शर्मा को दीजिए, अजासत और आप से मेरी अपील, कि आप मेरे इस कारक्रम को लाइक और शेर करें और न्यूस क्लिक को सब्सक्राइब करें, नमस्कार.